दोस्तों यहाँ मैंने Pivot Table अप्लाई किया है, आप देख रहे हैं ये मेरा सोर्स डेटा है, ठीक है, और यहाँ मैंने Pivot Table अप्लाई किया है तो मेरे पास आ गया है month wise total sale quantity. आप देख रहे हैं अप्रैल में इतना सेल है, अगस्त में इतना सेल है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम क्या है कि मुझे चाहिए सीक्वेंस वाइज, यानी जनवरी आए, फरवरी आए, मार्च आए, अप्रैल आए। तो आप लोग क्या करते हो, तुरंत यहाँ जाते हो फिल्टर पर और करते हो ए टू जेड सॉर्टिंग। तो देखिए फिर भी नहीं आ रहा। चलिए जेड टू ए करके देखते हैं, देखिए फिर भी नहीं आ रहा। तो इस सिचुएशन में आप करेंगे क्या, आप ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। राइट क्लिक करना है आपको, ठीक है, Pivot Table ऑप्शन पे जाना है। यहाँ ऑप्शन में जाने के बाद आप टूल्स एंड फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ आपको एक ऑप्शन दिखेगा use custom list when sorting, ठीक है, ओके करिए इस पर टिक और ओके कर दीजिए। तो अभी आप देखेंगे आपका आ चुका है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर में, इसलिए दिसंबर से जनवरी आ रहा है। आपको यहाँ क्या करना है, ए टू जेड कर लेना है। तो अभी आप देखिए हमारा डेटा इस टाइप से आ चुका है दोस्तों। दोस्तों ये कैसे वर्क किया इसको आइए डिटेल से समझ लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफर, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। दोस्तों ये मेरा pivot table A to Z setting का part-3 है। अगर आपने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा तो काफ़ी कमाल की सेटिंग है दोस्तों। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और ऊपर आई बटन पे मैंने दे दिया है, आप जाके वॉच करिए, कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा। इस वीडियो में भी आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, तो वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा। आइए वीडियो को आरंभ करते हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, और अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो अभी आप देख रहे हैं हमारे पास सीक्वेंस वाइज आ चुका है। ये कैसे वर्क किया आइए इसको समझते हैं। हम राइट क्लिक करेंगे, यहाँ जाएंगे सॉर्ट पे, मोर सॉर्ट ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ मोर ऑप्शन पे जाएंगे और इस टिक को हटाएंगे, ठीक है। तो यहाँ जो आप देख रहे हैं हमारे पास ये कस्टम लिस्ट आ रही है। तो एक्सेल में बाय डिफ़ॉल्ट एक्सेल की तरफ से कुछ कस्टम लिस्ट प्रोवाइड की गई है। जैसे आप देख रहे हैं हमारे डे के नेम है और यहाँ आप देख रहे हैं मंथ के नेम है। तो इसी के अकॉर्डिंग देखिए मेरा आ गया है यहाँ जो जनवरी से दिसंबर है। तो अब मैं ए टू जेड करूँगा तो ए टू जेड मेरा ये होगा और जेड टू ए करूँगा तो दिसंबर टू जनवरी होगा, यानी कस्टम लिस्ट के अकॉर्डिंग होगा। अब मान लीजिए दोस्तों जैसे मेरा ये डेटा है, ठीक है, इस पर आप Pivot Table बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं हमारा प्रोडक्ट के नेम दिए गए हैं। आप चाहते हैं कि जो आपके प्रोडक्ट के नेम की सॉर्टिंग हो वो आपके सीक्वेंस के अकॉर्डिंग हो, यानी आप जैसा चाहें वैसे आपकी सॉर्टिंग हो। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, उस प्रोडक्ट के नेम आपको अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग इस कस्टम लिस्ट में ऐड करने होंगे। जैसे आप देखिए मैंने यहाँ ऐड किया है लास्ट में कुछ अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग, इसी तरह आपको भी ऐड करने होंगे। ये कस्टम लिस्ट कैसे ऐड करते हैं इसका मैंने फुल ट्यूटोरियल बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ऊपर आई बटन पे दे दिया है, आप जाके वॉच करिए। उसके बाद आप अपने सीक्वेंस के अकॉर्डिंग डेटा को सॉर्टिंग कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। अभी आप देखिए जैसे मैंने इस पर सॉर्टिंग किया ए टू जेड, तो अभी आप देखिए मेरे पास इस टाइप से आ रहा है। अब मैं जेड टू ए करूंगा तो आप देख रहे हैं मेरे पास इस टाइप से आ रहा है। लेकिन जब आप कस्टम लिस्ट वहां ऐड करेंगे तो जो आपने सीक्वेंस दे रखा है उस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आपका ये सॉर्टिंग होके आएगा। उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे जाना होगा, Pivot Table ऑप्शन पे, टूल्स एंड फिल्टर पे जाके यहाँ आपको use custom list when sorting पे टिक करना होगा। तो क्या होगा, आपने जो कस्टम लिस्ट प्रिपेयर किया था उसके अकॉर्डिंग, उसके सीक्वेंस के अकॉर्डिंग डेटा को सॉर्टिंग करेगा, राइट। तो चलिए अपने नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ मैं पाइवट अप्लाई करूंगा, इंसर्ट पे जाऊंगा, Pivot Table मैंने गया। दोस्तों अगर आपको Pivot Table नहीं आता तो मैंने बेसिक से एडवांस तक पूरा वीडियो बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और ऊपर आई बटन पे आप जाके सीख सकते हैं। मैं एग्जिस्टिंग वर्कशीट लूँगा, लोकेशन मैं यहाँ लूँगा, ओके किया मैंने। <clears throat> अब मैं क्या करूँगा, कंपनी को लूँगा, कस्टमर नेम को लूँगा, recharge in 2015 and recharge in 2016, right. अब चलिए हम अपने ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है दोस्तों, काफ़ी कुछ नया सीख के आज जाने वाले हैं आप। मैं राइट क्लिक करूंगा, ठीक है, Pivot Table ऑप्शन पे जाऊंगा। ऑप्शन में जाने के बाद सबसे पहले हमारा क्या है, ये टूल्स एंड फिल्टर्स, ठीक है, इस पर मैंने क्लिक किया। अब दोस्तों अभी आप देख रहे हैं ये जो इस ऑप्शन के बारे में मैंने आपको क्लियर कर दिया, use custom list when sorting, ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब हमारा ये है अलाउ मल्टीपल फिल्टर पर फील्ड, ठीक है, इस ऑप्शन के बारे में हम बात करेंगे। अभी आप देखेंगे मैं राइट क्लिक करूंगा, ठीक है, फिल्टर पे जाऊंगा और वैल्यू फिल्टर्स पे जाऊंगा, राइट, और यहाँ मैं चूज करूंगा is greater than, और यहाँ मैंने लिया 500, ठीक है, और मैंने यहाँ ऑप्शन सेलेक्ट किया है सम रिचार्ज इन 2015, तो इसके अकॉर्डिंग ये फिल्टर होगा। और मैंने ओके किया तो अभी आप देख रहे हैं मेरे पास 500 से ऊपर की जितनी वैल्यू है 2015 के अकॉर्डिंग आ चुकी है, क्योंकि मैंने इसे सेलेक्ट किया था 2015 को, है ना। तो अब देखिए मैं क्या करूँगा, इस पर आप देख रहे हैं तो हमारा वैल्यू फिल्टर पे टिक है, यानी मैंने वैल्यू फिल्टर पे फिल्टर अप्लाई किया था, ठीक है, राइट। अब मैं राइट क्लिक करूँगा, अब मैं यहाँ जाऊँगा फिर से फिल्टर पे, अब मैं लेवल फिल्टर्स पे जाता हूँ, यहाँ मैं चूज करता हूँ कंटेंट्स, ठीक है, यहाँ देखिए कंटेंट्स मतलब मिला जुला इसका मतलब होता है। तो मैं जैसे यहाँ लिखूँगा क्या, ध्यान से देखिएगा, जैसे मैंने लिखा एन, ठीक है, और ओके किया तो मेरे पास जितने भी एन से मिले जुले वर्ड हैं वो हमारे सामने उसके अकॉर्डिंग फिल्टर होके आ जाएंगे। तो अभी आप देख रहे हैं अमृत मने में भी एन है, मोहन में भी एन है, अंकिता में भी एन है, तो जितने एन मिले जुले टेक्स्ट है वो हमारे सामने आ गए। लेकिन मेरा जो वैल्यू फिल्टर था वो देखिए रिमूव हो गया। अभी आप देख रहे हैं यहाँ मैंने तो 500 ग्रेटर देन दिया था, तो देखिए 430 आ रहा है, आप देख रहे हैं यहाँ देखिए 456 आ रहा है। जब आप इस पर टिक करके भी देखेंगे तो यहाँ देखिए वैल्यू फिल्टर हट चुका है, यानी अब हमारा लेवल फिल्टर अप्लाई हो गया। तो अगर आप चाहते हैं कि दोनों फिल्टर बना रहे, मेंटेन रहे, तो आपको करना क्या होगा, राइट क्लिक करना होगा, ठीक है। पहले मैं फिल्टर क्लियर कर लेता हूँ, उसका शॉर्टकट की है अल्ट एच एस सी, तो आप देखेंगे हमारा फिल्टर क्लियर हो चुका है। मैं राइट क्लिक करूँगा, ठीक है, Pivot Table ऑप्शंस में जाऊंगा, यहाँ मेरे पास है टूल्स एंड फिल्टर, मैं यहाँ इस पर करूँगा अलाउ मल्टीपल फिल्टर पर फील्ड, इस पर मैं टिक करूँगा और ओके करूँगा। तो अब आप देखिएगा जब मैं फिल्टर अप्लाई करूँगा, मैं गया वैल्यू पे, वैल्यू फिल्टर पे मैंने क्या किया, ग्रेटर देन 500, राइट, इतना मैंने किया।
तो अभी मेरे पास 2015 के अकॉर्डिंग 500 से ऊपर की जितनी वैल्यू थी वो हमारे पास आ चुकी है, ठीक है। अब मैं जाता हूँ फिर से कहाँ, राइट क्लिक करूँगा, फिल्टर पे जाऊँगा। अब मैं जाता हूँ लेवल फिल्टर्स में। अब मुझे इसके अंदर चेक करना है कि जो हमारे पास एन से वर्ड मिले जुले हैं वो आ जाएँ। तो मैं क्या करूँगा, कंटेंट्स आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैंने एन लिखा और ओके किया तो अब आप देख रहे हैं मेरे पास जो एन से मिले जुले वर्ड है वो भी आ गए और हमारा 500 से ऊपर की वैल्यू भी मेंटेन है। ये देखिए आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए लेवल फिल्टर और वैल्यू फिल्टर दोनों मेंटेन है, यानी आप मल्टीपल फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं एक के ऊपर एक, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, इस ऑप्शन पे जाना होगा और यहाँ आपको टूल्स एंड फिल्टर्स में जाने के बाद अलाउ मल्टीपल फिल्टर पर फील्ड करना होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन ये ऑप्शन आपके क्लियर हो चुके हैं। अब हम बात करेंगे show grand total for row and show grand totals for columns, ठीक है। मैं इस पर फिल्टर क्लियर करूंगा, अल्ट एच एस सी प्रेस करूंगा तो फिल्टर क्लियर हो जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, ऑप्शन पे जाऊंगा, Pivot Table ऑप्शन पे, टूल्स एंड फिल्टर पे। तो अभी आप देख रहे हैं मेरे पास दो ऑप्शन है, show grand totals for row and show grand totals for column, ठीक है। मान लीजिए मैंने इस पे जैसे टिक हटाया तो होगा क्या, ओके किया तो अभी आप देखिए मेरे पास यहाँ नीचे ग्रैंड टोटल होके नहीं आ रहा कॉलम वाला, यानी ये जो आपकी वैल्यू है जो सब टोटल है, जैसे eight hundred thirty, two thousand one hundred seventeen, two thousand two hundred sixty two, ये सब ग्रैंड टोटल होके नीचे आता है, तो अभी नहीं आ रहा। तो जैसे मैं इस पर ऑप्शन पे जाऊँगा, फिर से मैं यहाँ टूल्स एंड फिल्टर्स पे जाऊँगा और show grand totals for columns करूँगा तो देखेंगे मेरे पास कॉलम्स की जितनी वैल्यू है ग्रैंड टोटल होके वो हमारे सामने आ जाएगी, ठीक है। इसी तरह मैं फिर से ऑप्शन पे जाता हूँ, Pivot Table ऑप्शन पे, टूल्स एंड फिल्टर्स पे जाऊँगा। यहाँ आपका है show grand totals for row, तो इसमें मेरे रो के लिए कुछ भी अवेलेबल नहीं है। जैसे मैं इस पर टिक करूँगा, हटाऊंगा टिक और ओके करूँगा तो देखिए यहाँ कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि मेरे पास रो वाला टोटल कुछ है नहीं, ग्रैंड टोटल। अगर इस तरह आपकी रिपोर्ट होगी तो आप उसे अपने अकॉर्डिंग एक्टिव एंड इनएक्टिव कर सकते हैं रो के लिए, राइट। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। तो मेरे चारों ऑप्शन ही आपको क्लियर हो चुके होंगे और आशा है कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आ रही होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर कर दीजिएगा। आपके एक कमेंट से हमारी मेहनत सफल हो जाती है दोस्तों, लाइक से, तो प्लीज़ कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं। हमारा डिस्प्ले सेक्शन है, इसमें हमारा सबसे पहला क्या आता है, show expand collapse buttons. तो ये क्या है, जैसे अभी अभी आप देख रहे हैं हमारे पास ये जो बटन्स दिए गए हैं इसे बोलते हैं कोलैप्स बटन्स। अगर आप हमारी पिछली वीडियो देखेंगे पार्ट वन वाली तो उसमें आपको सारी डिटेल से समझाया गया है कि ये कोलैप्स क्या होते हैं, ठीक है। तो मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो ओके करूँगा तो अभी आप देखिए मेरे पास ये जो बटन्स है वो हट जाएंगे। अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है, आप बटन्स हटाना चाहते हैं तो इस सेटिंग को क्लिक करके आप बटन्स को हटा सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं।
अब हमारा आता है show contextual tooltips. ये क्या है, जैसे मान लीजिए अभी मैं इस पर टिक है और ओके करता हूँ तो अभी मैं किसी भी वैल्यू पर क्लिक करूँगा तो उसकी सारी डिटेल्स आ रही है। आप देखिए यहाँ लिख के आ रहा है ना, वैल्यू 400 है, रो रो की डिटेल्स आ रही है, कॉलम्स की डिटेल्स आ रही है, तो सारा डिटेल्स ही आपके सामने अभी आ रहा है। रो हमारा एयरटेल में अमित के अंदर है, ठीक है, और कॉलम्स हमारा सम ऑफ रिचार्ज इन 2015 वाले कॉलम में है, राइट। तो जैसे मैं इस ऑप्शन को हटाऊंगा, Pivot Table ऑप्शन में जाऊंगा, डिस्प्ले में जाऊंगा और इसको हटाऊंगा और ओके करूंगा, तो अभी आप देखेंगे कि हमारे पास वो जो ऑप्शन अभी हाईलाइट हो रहे थे वो हमारे ऑप्शन अब हाईलाइट नहीं हो रहे हैं, ठीक है। कंटेक्चुअल टूल टिप्स उसे बोलते हैं, राइट। फिर मैं ऑप्शन पे जाऊंगा, Pivot Table ऑप्शन पे, टूल्स एंड डिस्प्ले पे जाऊंगा। अब हमारा आता है display field caption and filter drop downs. तो इस पे जैसे मैं टिक हटाऊंगा तो अभी आप देखेंगे जो हमारा ये पहला वाला ड्रॉप डाउन था, फिल्टर था, वो हट चुका है, ठीक है। तो अगर आपकी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इस पे जाके फिर से इसे एक्टिव कर देता हूँ, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है हमारे पास classic pivot table layout. इसे बहुत से लोग जानते भी हैं और यूज़ भी करते हैं अपने डेटा को थोड़ा अट्रैक्टिव दिखाने के लिए। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो अभी आप देखेंगे कि हमारा डेटा देखिए कुछ इस टाइप से हो गया, जो देखने में थोड़ा और भी अच्छा लग रहा है। इसे हम बोल सकते हैं टेबुलर फॉर्म में हो चुका है ये डेटा एक तरह से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, Pivot Table ऑप्शन पे जाते हैं, फिर से डिस्प्ले पे जाएंगे। तो मेरा यहाँ से यहाँ तक आपको कॉन्सेप्ट सारे क्लियर होंगे। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पूछ सकते हैं, आप यहाँ भी कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको आंसर विद इन 24 आवर्स में मिल जाएगा, राइट। अब हमारा ये क्या है, लास्ट है हमारा sort A to Z and sort in data source order. तो ये क्या है, आइए इसको डिटेल से समझते हैं। अभी आप देख रहे हैं जो हमारा सोर्स डेटा है ये है serial number, customer name, company, recharge in 2015 and recharge in 2016, ठीक है। ऑप्शन पे जाते हैं, डिस्प्ले पे जाते हैं। अभी मान लीजिए मैंने sort a to जेड कर दिया और ओके किया, तो यहाँ आप देखिए मेरा ए टू जेड के अकॉर्डिंग सॉर्टिंग है। ये जो हमारा डेटा आ रहा है फील्ड में, देखिए कंपनी सी आ रहा, फिर डी सी के बाद आर है, ठीक है, आर के बाद लास्ट में एस है, ठीक है। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हमारे जो ये सोर्स डेटा के अकॉर्डिंग सॉर्टिंग हो तो आप क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, Pivot Table ऑप्शन पे जाएंगे, डिस्प्ले में जाएंगे और sort in data source order कर देंगे तो और ओके करेंगे। तो अभी आप देखेंगे इस सोर्स डेटा के अकॉर्डिंग यहाँ डेटा आ रहा है। आप देखिए serial number, customer name, company, recharge in 2015 and recharge in 2016। तो है ना दोस्तों कमाल की सेटिंग्स। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपने pivot table A to Z setting का पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखा तो मैं रिकमेंड करूंगा प्लीज़ उसे वॉच करिए, काफ़ी कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।